हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल cric11forecast पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं DC versus MI Dream11 match, यानी Delhi Capitals versus Mumbai Indians from the dream11 IPL 2020। सबसे पहले आपको दोस्तों बता दूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हैं, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। किसी भी फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम में जुड़ना जरूरी रहेगा, क्योंकि आज के मैच में काफ़ी हद तक टीम आफ्टर टॉस चेंज हो सकती है। यहाँ पे हम बात करें कि कहाँ पे मैच है, तो दुबई में मैच खेला जा रहा है। अभी तक तीन आफ्टरनून गेम्स हुई हैं, तीनों चेजिंग टीम जीती है। हालांकि टोटली रिकॉर्ड पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम का अच्छा रहा है। ये सब बातें करेंगे। पिच जो है दोपहर को यानी आफ्टरनून गेम में ज़्यादा स्पिन ले रही है, थोड़ा ड्रायर रहते हैं कंडीशंस और स्पिनर्स को हल्का सा मदद ज़्यादा मिलता है। आईपीएल 2020 के सारे मैचेस आप देख सकते हैं एक एक करके, जो भी आपको यहाँ पे खेलते दिखे हैं, एक एक मैच आप देख लेंगे तो आपको पता रहेगा कि कौन से मैच में क्या हुआ। लेकिन मैं आपको टोटल भी बता देता हूँ ताकि आप सारा क्रक्स जो है समझ पाएँ। अभी तक 22 मैच हुए हैं, 12 बार जो जीती है पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। चेजिंग टीम केवल 7 बार जीती है, लेकिन इंटरेस्टिंगली 3 मैच सुपर ओवर में भी गए हैं यहाँ पे। अगर आप देखें आफ्टरनून गेम्स 3 हुई हैं, यानी कि दोपहर की गेम, हमारे यहाँ से दोपहर की दुबई 1.5 घंटे का फ़र्क है, यानी कि आप यहाँ से आप मान के चलो कि 3 जो गेम्स रही हैं आफ्टरनून वाली, तीनों चेजिंग टीम जीती है। एवरेज स्कोर 172 रहा है पहली इनिंग्स का, एवरेज सेकंड इनिंग्स का स्कोर रहा है 151। टोटल इस वेन्यू पे अभी तक 255 विकेट्स गई हैं, 155 फास्ट बॉलर्स को, यानी मैक्सिमम विकेट्स उनको गई है फास्ट बॉलर्स को। 79 स्पिनर्स और 21 रन आउट। सेकंड इनिंग्स में थोड़ा ज़्यादा डोमिनेट किया स्पिन बॉलर्स ने, लेकिन दोपहर के गेम में आप दोनों इनिंग्स में स्पिनर्स लेके चल सकते हो। मुझे लगता है स्पिनर्स को इस मैच में हेल्प मिल सकती है। टोटल रन देखेंगे 3803 रन, 105 विकेटें पहली इनिंग में। दूसरी इनिंग में ज़्यादा रन तो नहीं बन पाए, लेकिन विकेटें ज़्यादा गिरी हैं, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं पहली इनिंग्स को थोड़ा एज है। लेकिन बात फिर वही आ जाती है, afternoon games chasing team has been winning, but मैं कहूँगा कि वो एक ट्रेंड है, बस आप न्यूट्रल मान के चलेंगे। जो आपको लगता है टीम जीतेगी हल्का सा उसको फेवर कर सकते हो। वैसे दोनों टीम्स अच्छा कर रही है और आईपीएल में आई थिंक कोई भी किसी को हरा सकता है। टोटली देखेंगे तो मुंबई के फेवर में जाती है इनकी जो मैचअप्स है, 25 में से 13 बार मुंबई जीता है। आईपीएल 2020 में भी देखोगे लास्ट में जो मैच 27 हुआ था अबू धाबी में, शिखर धवन की 69 not out के बावजूद यहाँ पे दिल्ली हार गया था, क्योंकि आराम से चेस कर लिया था यहाँ पे आके मुंबई इंडियंस ने। इसमें डीकॉक ने 53 किए थे, कृणाल पांड्या ने 2 विकेटें ली थी और यहाँ से कगीजो रबाडा 2 विकेट, मार्कस स्टोइनिस भी 1 विकेट लेके गए 13 रन पे, श्रेयस अय्यर ने 42 रन किए। 2019 के भी मैच परफॉर्मेंसेस देखोगे तो शिखर धवन का नाम दोनों में आ रहा है। इनका वैसे भी आई थिंक 733 रन हैं अगेंस्ट मुंबई इंडियंस, जो कि सेकंड हाईएस्ट हाईएस्ट स्कोर है आज तक for any player other than Suresh Raina. Rishabh Pant ने भी यहाँ पे परफॉर्म करके दिया आपको, तो इनको भी आप ग्रैंड लीग में ट्राई करें। ईशांत शर्मा आज का मैच खेलेंगे नहीं, इंजर्ड हैं। कगीजो रबाडा 2 विकेट, कृणाल पांड्या, तो परफॉर्मेंस वही आ रहे हैं, देख के चलना। मैक्लेनिगन के खेलने के बहुत थोड़े से चांसेस हैं, क्योंकि मुंबई ऑलरेडी क्वालिफाई कर गया है, बट वो चाहेगा कि टॉप 2 में फिनिश करे। तो अभी क्या मैक्लेनिगन को चांस मिलेगा या नहीं, नहीं तो नेक्स्ट मैच में ज़रूर मिलता, आप देख सकते हैं।
दिल्ली कैपिटल्स ने बारह मैच में सात जीते हैं, काफ़ी अच्छा टीम करती आ रही है। Shikhar Dhawan has been very good with the bat. Last दो मैचेस में ये नहीं चले तो दिल्ली की टीम भी थोड़ा कम चली। रहाणे ने अच्छा किया है, लेकिन आपको बता दूं कि सिर्फ लास्ट मैच में छब्बीस रन जो इन्होंने उन्नीस गेंद में किए थे, उसके अलावा बिल्कुल अच्छा नहीं किया। तो लास्ट मैच को अच्छा देखते हुए मे बी इनको फिर से खिला लिया जाए, लेकिन पृथ्वी शॉ वैसे ही मुंबई के आगे बहुत जल्दी आउट हो गए थे, बोल्ट की स्विंग के आगे बहुत जल्दी आउट हो सकते हैं फिर से, शायद इसी वजह से रहाणे को कंटिन्यू किया जाए। कहना मुश्किल है, जैसे कि कहा रहाणे लास्ट मैच में अच्छा लग रहे थे, वैसे बिल्कुल अच्छा नहीं खेले हैं टूर्नामेंट में। श्रेयस अय्यर, ऋषभ पंत ये दोनों तो खेलेंगे ही। पंत ने विकेट कीपिंग में बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन आपको बता दूं जब से इंजरी से आए हैं थोड़ा सा आप कह सकते हो कि रन उतने ज़्यादा नहीं किए। पूरे टूर्नामेंट में आप कहोगे कि ठीक ठाक खेले हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि ख़राब परफॉर्मेंस दी हो, लेकिन ऐसा है कि बहुत अच्छी भी नहीं दी। थर्टीज़ थर्टीज़ करते जा रहे हैं रेगुलरली, जो कि टी ट्वेंटी में ठीक स्कोर है, बट उम्मीद होती है कि एक ना एक फिफ्टी कर कहीं करके देंगे, क्या पता आज का मैच कुछ वैसा मिले। स्टोइनिस है, हेटमेयर है, अक्षर पटेल, रवि अश्विन, कगिसो रबाडा, तुषार देशपांडे की जगह I feel Harshal Patel को मौका फाइनली दे दें तो बेहतर रहेगा। बाकी एनरिक नोटिया हैं जो कि काफ़ी अच्छी साउथ अफ्रीका से आपको पता है काफ़ी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। गेंदबाजी में देखोगे तो वही दोनों साउथ अफ्रीका का प्लेयर कगिसो रबाडा और एनरिक नॉटगे सबसे अच्छा कर रहे हैं, तेईस और पंद्रह विकेटें। जनरली देखोगे तो बॉलिंग भी डेथ में करते हैं दोनों। यहाँ मैंने लिख के रखा है लास्ट मैच में कौन सा नंबर ऑफ ओवर डाला था इन्होंने, यानी अश्विन की बात करें तो इन्होंने तीन ओवर डाला था, तीसरा ओवर, आठवां ओवर और टेंथ ओवर, ये आप देख रहे हो यहाँ पे। तो ये सब चीज़ें आप देख के चलेंगे, आपको बेनिफिट रहेगा, पता रहेगा पहले से कौन कब आ सकता है। फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, इनके लास्ट ईयर के टॉप स्कोरर, वैसे तो अब इस सीज़न ही इतने मैच हो गए हैं कि हम इस सीज़न की परफॉर्मेंस पर ज़्यादा ध्यान देंगे। मुंबई की बात करते हैं, टीम सबसे अच्छी रह रही है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सबको पता है कि चैंपियन टीम है, लास्ट सीजन की चैंपियंस की तरह खेलती आ रही है, बारह में से आठ मैच जीती है। क्विंटन डिकॉक काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिए, लास्ट एक दो मैचेस में कम स्कोर पे गए हैं, लेकिन काफ़ी हद तक आज भी आपको मैक्सिमम लोगों के कैप्टन दिख सकते हैं। ईशान किशन टॉप ऑर्डर में आ रहे हैं जब से रोहित शर्मा बाहर गए हैं, अभी भी कोई उम्मीद नहीं है कि रोहित शर्मा वापस आ जाएंगे, टॉस टाइम पर ही हमें फाइनल पता लगेगा। सूर्य कुमार यादव की लास्ट मैच की नॉक बहुत बढ़िया थी बेंगलोर के आगे, बहुत ही अच्छा खेले थे, कंप्लीट इनिंग्स थी। और यहाँ पे आपको बता दूं सौरभ तिवारी हैं टीम में, हार्दिक पांड्या, पोलार्ड, क्रुनल पांड्या बहुत अच्छे फिनिशर्स हैं टीम में। पैटिंसन लास्ट मैच में थोड़ा फीके रहे थे, तीन ओवर में विकेट नहीं मिला, बट जनरली अच्छा करते हैं। तो ये सब इनके पास हैं। बाकी आप देखोगे इनके ओवर जो हैं काफ़ी हद तक डोमिनेट करते हैं, जसप्रीत बुमराह, ट्रेंट बोल्ट और यहाँ पे राहुल चाहर विकटें। इन तीनों को अगर आप ले लेते हो मुंबई के अच्छे खासे आप पास बॉलर्स कवर हो जाते हैं, तो ये देख के चलना। मैं ग्रैंड लीग की भी कुछ आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, क्योंकि मेरे हिसाब से ये मैच जो है ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा अच्छा है। Player roles plus recent form आप देख सकते हो यहाँ पे, वैसे ही मुंबई के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो भी देख सकते हो। प्लेयर बैटल्स पे एक बार नजर डालते हैं मेरे दोस्त, क्योंकि इंटरेस्टिंग है। क्विंटन डिकॉक लास्ट मैच में भी अश्विन पे ही आउट हुए थे, वैसे भी उनके आगे तीन बार आउट हुए हैं, ध्यान रख के चलना। अक्षर और रबाडा दोनों के आगे उनका अच्छा रिकॉर्ड है। रोहित शर्मा अगर खेलते हैं तो हर प्लेयर के आगे आप कह सकते हो कि थोड़ा धीमे खेलते हैं यहाँ पे, चाहे वो अक्षर पटेल हो उनके आगे भी सौ से कम का स्ट्राइक रेट है, चाहे वो अश्विन हो चाहे वो रबाडा हो, उनको भी आउट हो चुके हैं। अक्षर को भी लास्ट मैच में आउट हुए थे। सूर्य कुमार यादव का रबाडा के आगे दो बार विकेट है including last match. Ishan Kishan का भी रबाडा के आगे लास्ट मैच में विकेट था, बाकियों के आगे ठीक खेले हैं।
पोलार्ड का रिकॉर्ड ऑलमोस्ट सबके आगे एक जैसा ही है, अच्छा खासा है, रन्स कर रखे हैं, लेकिन तीन बार अश्विन को विकेट भी दिया रन्स करने के बावजूद। हार्दिक पांड्या का रिकॉर्ड भी आप देख सकते हो, अक्षर पटेल के आगे थोड़े से आप कह सकते हो विकेट दिए लास्ट आईपीएल में, रबाडा के आगे भी लास्ट आईपीएल में दिए। पिछले मैच में स्टोइनिस की दो गेंद खेली थी, एक पे आउट हो गए थे, पहली डॉट खेली थी। क्रुनल पांड्या का भी रिकॉर्ड देख सकते हो, ठीक ठाक है, ज़्यादा कुछ है ही नहीं, कम बॉलों में थोड़े से रन किए हैं, ऑलमोस्ट सौ से ऊपर का स्ट्राइक रेट है, विकेट नहीं दिया। दिल्ली के बैट्समैन देखोगे मुंबई के बॉलर्स के आगे, शिखर धवन का रिकॉर्ड मुंबई के आगे अच्छा रहा है, ट्रेंट बोल्ट के आगे टी ट्वेंटी में अच्छा रहा है, लेकिन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस में यानी न्यूजीलैंड से जब बोल्ट ने खेला है इंडिया के आगे तब आउट किया है, तीन बार वनडे इंटरनेशनल में आउट किया है। बुमराह को डोमिनेट किया है शिखर धवन ने, एक इंटरेस्टिंग प्लेयर बैटल जो कि बुमराह के आगे ज़्यादा बैट्समैन नहीं कर पाए, वो धवन ने किया है। राहुल चहर के आगे एक बार आउट हुए हैं, हार्दिक पांड्या के आगे एक बार आउट हुए हैं, लेकिन हार्दिक बॉलिंग नहीं कर रहे हैं। पृथ्वी शॉ का जो रिकॉर्ड है वो थोड़ा सा आप कह सकते हो चहर के आगे, और यहाँ पर इनफैक्ट लास्ट मैच में बोल्ट के आगे भी आउट हो गए थे। श्रेयस अय्यर का रिकॉर्ड भी ठीक है, क्रुनल के आगे लास्ट मैच में आउट हुए थे। ऋषभ पंत का रिकॉर्ड ठीक है, लास्ट टाइम आपको बता दूं खेले ही नहीं थे आई थिंक मुंबई के आगे, इंजर्ड थे तब। बाकी बुमराह के आगे चार बार आउट भी हुए हैं, लेकिन आईपीएल 2019 में आठ गेंद में उनको अठारह रन भी किए हैं और फिर उन्हीं को आउट भी हो गए थे। मेरे को याद है अभी भी फाइनल लेग पे दो छक्के लगाए थे बड़े बड़े। बाकी मार्कस स्टोइनिस हैं, इनका रिकॉर्ड आप कह सकते हो कि बुमराह के आगे थोड़े धीमे खेले हैं, बोल्ट के आगे एकदम दो सौ के स्ट्राइक रेट से खेले हैं। हार्दिक तो बॉलिंग कम ही करेंगे, कर ही नहीं रहे हैं इनफैक्ट इस सीजन। शिमरॉन हेटमेयर दस गेंद में नौ रन एक विकेट, जसप्रीत बुमराह एक गेंद एक विकेट। आईपीएल 2019 में पहली ही गेंद पे बुमराह ने इनको आउट कर दिया था। और ये ओडीआई का है बैटल, ये देख के चलना हेटमेयर और बोल्ट का। रहाणे जी का भी रिकॉर्ड दिखाया, क्रुनल के आगे दो बार आउट हुए हैं, राहुल चहर के आगे दो एक बार आउट हुए हैं, बोल्ट के आगे एक बार आउट हुए हैं। बुमराह को इन्होंने भी विकेट नहीं दी। लास्ट मैच की कहानी देख लेते हैं एक बार। ट्रेंट बोल्ट आउट करके गए थे पृथ्वी शॉ को, क्रुनल ने आउट किया था श्रेयस अय्यर और रहाणे को, कगीजो रबाडा ने आउट किया था ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव को, जबकि अश्विन ने क्विंटन डिकॉक को आउट किया, अक्षर ने रोहित को, मार्कस स्टोइनिस ने हार्दिक पांड्या को। दोस्तों यहाँ पे क्रेडिट की इश्यूज बहुत ज़्यादा आ रही है इस मैच में। अगर आप खेल रहे हैं आपको या तो शिखर धवन ड्रॉप करके मिलेगा आपको ओपोनेंट, या दूसरी तरफ आपको ऐसा भी मिल सकता है जो कैप्टन करे। तो if you are playing four member you have to thank your stars, आपको उम्मीद करनी होगी आपको ओपोनेंट कुछ अलग करे तो इतना अलग ना कर दे कि आप हार जाएं। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये मैच स्मॉल लीग के लिहाज से रिस्की है। I will prefer either going for head to head और majorly grand league. Why grand league? Because मुझे लगता है इस मैच में ग्रैंड लीग का अच्छा अपॉर्चुनिटी है। कुछ प्लेयर्स जैसे ऋषभ पंत हो गए जो जिता सकते हैं हमें, सिलेक्शन कम है उनका। पहले हम देखते हैं स्मॉल लीग का, ठीक है। मैं आपको स्मॉल लीग का बता रहा हूँ, ग्रैंड लीग का भी कॉम्बिनेशन बताऊंगा। स्मॉल लीग में मैंने क्विंटन डिकॉक को अपनी टीम में लिया है, ऋषभ पंत को नहीं लिया, ईशान किशन को लिया है। आप चाहे ऋषभ पंत को ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अच्छे प्लेयर हैं, विकेट कीपिंग भी करके देंगे आपको। बल्लेबाजी में मैंने शिखर धवन को लिया है, काफ़ी लोग ड्रॉप करेंगे मैं पहले बता रहा हूँ, और नहीं चले धवन तो वो बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक प्रूव हो सकता है।
उसके अलावा अगर रोहित तो खेल गए तो और ही प्रॉब्लम है, क्योंकि भैया पहले ही क्रेडिट ने हंगामा कर रखा है। श्रेयस अय्यर को टीम में लिया, सूर्य कुमार यादव को लिया। आफ्टर लास्ट मैच में यहाँ पे सूर्य कुमार यादव को नहीं ड्रॉप करने वाला, incredible inning 79 not out की, ठीक है। यहाँ पे रहाणे हैं, आप रहाणे को लेना चाहे रहाणे को ले सकते हैं, हार्दिक को लेना चाहे हार्दिक को ले सकते हैं। रहाणे के ओवर शिखर धवन आपका दो क्रेडिट भी बचा देते हैं, और बाय चांस रहाणे ने शिखर जितने ही रन कर दिए, जो कि पॉसिबल है, दोनों ओपनर हैं, तो आपके लिए वो नैया पार लगवा देंगे। ये रिस्क आपके लिए वर्क कर जाएगी, ठीक है, ये देख के चलना। ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पे मैंने मार्कस स्टोइनिस को लिया है और मैंने लिया है यहाँ पे क्रुनल पांड्या को। ऑप्शंस में डेफिनेटली कायरन पोलार्ड हैं, इन्होंने मैंने लास्ट मैच में भी लिया, विकेट दी, बहुत इंपॉर्टेंट विकेट ली, और साथ में आपको पता है चार रन भी कर दिए, लेकिन वो चार पाँच पॉइंट मेरे लिए काफ़ी फ़ायदे मेरे, क्योंकि मैं तीन पॉइंट से कॉन्टेस्ट जीता था। तो ये पोलार्ड हैं, काफ़ी मैचेस इन्होंने मुझे जिताए हैं, मुंबई को जिताए हैं, आपको भी जिता सकते हैं। अक्षर पटेल इंपॉर्टेंट प्लेयर, वैसे भी मुंबई के आगे परफॉर्मेंस ठीक है, can score as well if needed, तो ये अक्षर पटेल हैं, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। आप बॉलिंग में चलते हैं। यहाँ पे मैंने देखो नाइन एंड हाफ क्रेड में दो इंक्रेडिबल बॉलर्स हैं। रबाडा को मैंने ले लिया है, आप बुमराह को चाहें बुमराह को भी लें, मैं ट्रेंट बोल्ट को ले रहा हूँ, नोटिया को ले रहा हूँ और यहाँ पे राहुल चहार को ले रहा हूँ, ठीक है। अब आप पास बुमराह आपको चाहिए, यार नहीं यार बुमराह हमारा फेवरेट है पीयूष भाई, हम तो लेके जाएंगे, तो आप क्या करोगे, सीधा सीधा आप राहुल चहार और बोल्ट को चेंज करो, बुमराह लो और यहाँ पे एट क्रेड में फिर देश पांडे को पिक करो। ये करना पड़ेगा if you want Bumrah in your team, otherwise you can also go for Saurabh Tiwary. तो ठीक है, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना आप क्या सोच रहे हो, ये भी अच्छा हो सकता है। तो ये कॉम्बिनेशन में आपके पास बुमराह आ गया, लेकिन if you don't want Bumrah तो आप यहाँ पे अभी के लिए बुमरो बुमरो नहीं चाहते अगर अभी के लिए, तो ट्रेंट बोल्ट और यहाँ पे राहुल चहर कर सकते हो, ये आपके पास कॉम्बिनेशन बन जाएगा। इस कॉम्बिनेशन में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में दूंगा यहाँ पे शिखर धवन को और वाइस कैप्टनसी डीकॉक को। लेकिन जैसे बताया your opponent can come actually without Shikhar Dhawan, वो रिस्क लेके आने वाले हैं एक्सपर्ट्स, मैं आपको बता रहा हूँ एडवांस में। बहुत लोग क्या करेंगे, शिखर धवन को लेंगे ही नहीं और रहाणे को ले लेंगे या हार्दिक पांड्या को ले लेंगे। ये करने से आपको दो क्रेडिट मिल जाता है। फिर क्या होगा, आप पास आराम से पोलार्ड आ जाएंगे टीम में, पोलार्ड के अलावा आप पास यहाँ पे आराम से आ जाएंगे बुमराह, और इफ़ यू वांट आप ऋषभ पंत को भी लेके चलना, ये आप पास कॉम्बिनेशन आ जाएगा उस केस में। ये काफ़ी लोग करने वाले हैं एक्सपर्ट्स, मैं आपको एडवांस में बता दूं, फोर मेंबर में आपको ये हाई चांस है टीम्स दिख सकती है। And this is what I prefer in three member. Three member में क्यों? क्योंकि थ्री मेंबर में मोस्टली लोग धवन ही लाएंगे, हमने कुछ अलग भी कर लिया, रिस्क भी ले लिया और काम भी कर लिया। इस कॉम्बिनेशन में आप क्या करोगे, कैप्टनसी आप डीकॉक को दे सकते हो, वाइस कैप्टनसी आप यहाँ पे बुमराह को भी दे सकते हो या रबाडा को दे सकते हो, एनी वन you want, जो आपको लगता है कि जीतेगी टीम उसको फेवर कर सकते हो। पहली गेंदबाजी वाली को ज़्यादा करना समझदारी रहती है। अब हम बात करेंगे ग्रैंड लीग की टीम्स की, जिसके लिए आपने मुझे बहुत कमेंट किए, बहुत मैसेज किए। तो भैया ग्रैंड लीग की टीम कैसे बनाएंगे, मुंबई के फेवर में पहले बनाते हैं, इनके ओपनर्स को पिक करते हैं। सबसे पहले ईशान किशन और क्विंटन डिकॉक, दोनों ओपनर्स मैंने कवर कर लिए। अब मैं यहाँ से मेजोरिटी इनके बॉलर्स लेने वाला हूँ मुंबई के। यहाँ से मैंने ले लिया बुमराह, ट्रेंट बोल्ट, राहुल चहर कृणाल पांड्या और जेम्स पैटिंसन। आप चाहें पैटिंसन की जगह दूसरा बॉलर यानी पोलार्ड भी ले सकते हैं, क्योंकि लास्ट मैच में पोलार्ड ने एक डाला था, यहाँ पे पैटिंसन ने तीन, लेकिन मेजॉरिटी टाइम्स पैटिंसन ही ओवर ज़्यादा डालेंगे। इसके बाद मैंने श्रेयस अय्यर को लिया, शिखर धवन को लिया, यहाँ से मैंने मार्कस स्टोइनिस को लिया और एक प्लेयर आप दिल्ली से जो चाहते हैं, चाहे ऋषभ पंत को लेना चाहेंगे तो उनको लीजिए, लेकिन क्योंकि मेरे को बैट्समैन ही लेने हैं, क्योंकि तीन बैट्समैन तो मिनिमम करने हैं ना पूरे, तो मैं ये रहाणे के साथ जाना पड़ रहा है। अब आप देखेंगे कि ये कॉम्बिनेशन किस हिसाब से बना हुआ है। ये कॉम्बिनेशन में कैप्टनसी जाएगी डिकॉक को, वाइस कैप्टनसी ईशान किशन को। अगर मुंबई के टॉप ऑर्डर ही सारा चेस कर देता है दोनों ओपनर मिलके, पांचों बॉलर हमने कवर कर लिया और जिस कॉम्बिनेशन में हमने ओपनर्स को उनके किया कि भैया यही चलने वाले हैं, ओपनर्स ही आउट नहीं होंगे मुंबई के, तो उसमें काम ही नहीं है दिल्ली के बॉलर्स का। तो ये कॉम्बिनेशन एक हो गया। इसी कॉम्बिनेशन में हम एक में सूर्य को भी पिक कर लेते हैं कि यार ईशान किशन शायद ना चलें, आज सूर्य कुमार चलने वाले हैं। तो यहाँ पे रहाणे की जगह हमने क्या किया, हमने सूर्य कुमार यादव को ले लिया टीम में, ठीक है। अब दिल्ली से हमें एक बॉलर चाहिए। क्यों चाहिए एक बॉलर? क्योंकि ईशान किशन हम मान के चल रहे हैं जल्दी आउट हो रहे हैं। जो आपको लगता है विकेट लेगा उनको आप दिल्ली से पिक करें। अश्विन लगते हैं अश्विन को करें, नोटिया लगते हैं नोटिया को करें। तो ये कॉम्बिनेशन बन जाएगा हमारा उस केस में। काफ़ी लोगों ने आज सूर्य को किया वाइस कैप्टन कैप्टन, तो मैं ग्रैंड लीग में शायद कुछ अलग ही करने का ट्राई करूँ, क्योंकि सीधी सी बात है जिनको बारह परसेंट तेरह परसेंट कैप्टन कर रहे हैं उनको ग्रैंड लीग में करने का मतलब नहीं बनता। तो ये एक अलग कॉम्बिनेशन और बन गया हमारा ग्रैंड लीग का। ये कॉम्बिनेशन आपको थोड़ा दिल्ली के फेवर में दिखेगा। दिल्ली के ओपनर्स को प्रेफर किया, नंबर तीन के श्रेयस अय्यर भी लिए हैं, साथ में मैंने उनके लिए चार बॉलर्स लिए हैं जो मुझे लगता है ज़्यादा बॉलिंग करेंगे, परफॉर्मेंस देंगे। स्टोइनिस में मुझे लगता है और यहाँ पे देश पांडे में ओवर्स बढ़ सकते हैं। इफ़ यू वांट आप चेंज करें। ये थोड़ा रिस्की टीम्स रहेंगे ग्रैंड लीग वाले, लेकिन ग्रैंड लीग में रिस्क लेने का ही मतलब है। अगर ये चलेंगी तो बहुत अच्छा करेंगी, वरना आपको पता क्या हो सकता है इन टीम्स के साथ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, आप लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। साथ ही मैं उम्मीद करता हूँ कि नेक्स्ट वीडियो जो नेक्स्ट मैच की रहने वाली है वो ज़रूर देखेंगे। मेरी आपके लिए सजेशन है, ये मैच में हेड टू हेड dream11 में खेलना थोड़ा सा आप कह सकते हो मुश्किल रह सकता है, इसलिए if you are playing then ये सोचकर खेलना कि हार भी सकते हैं। मिनी ग्रैंड लीग्स आप खेलें, थोड़ा सा अलग अलग कॉम्बिनेशन बनाएं। मैं भी अपने दो combination, mixed combination, free style combination ऐसे नहीं रहेंगे जो मैंने वीडियो में दिखाए हैं, दो अलग कॉम्बिनेशन वो आपको टेलीग्राम में मिलेंगे, जो मेरी टीम टू और थ्री रहेगी, जिससे मैं थर्टी नाइन वाली मिनी ग्रैंड लीग खेलने वाला हूँ। टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा। साथ में सब्सक्राइब करना नहीं भूलना।